अगली प्रॉडक्ट हम ले रहे हैं स्टेनिंग शंख्ला के अंदर और वेदीकायर के और फैमली से आपको पता है डॉक्टर प्रदीप सक्साना मेरा नाम है और मैं आपको तमाम ट्रेनिंग दे रहा हूं प्रोडक्ट की अलग-अलग और मुझे बड़ी खुशी होती है जब आप लोगों मैंसे कुछ लोग आके कहते हैं किसाब हम आपकी प्रेस्क्रिप्शन जो आप दे रहे हो अभी तो मैंने प्रेस्क्रिप्शन देने भी अगर यह सफल हो रही है तो अगर यह सफल हो रही है तो इसको बरकारा रखा जाए और इसी शंकला के अंदर आगे मैं एक ऐसा प्रोड़क्ट लेने वाला हूं दोस्तों देखिए आज जो एक हमारी बहुत ही विकट समस्या चल रही है वो क्या ज्यादा तर लोगों के शं दूसरी बात उनके किसी उन्हें नहीं पता होता है कि उनके अंदर आपत में कुछ सेल्स टकरा रहे हैं और वो घायल हो रहे हैं और गायल होने के बाद वो कुछ और गायल कर रहे हैं और कुछ और सेल्स को गायल कर रहे हैं फिर कुछ और सेल्स गायल हो रही है और गायल हो होते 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 बड़ा समुम सेल्स का घायल हो जाता है और वो बना देते हैं हमारे लिए कैंसर नहीं पता है नहीं पता है चार साल का वक्त लगता है दोस्तों कैंसर बने हैं जिससे में यह सेल्स आप आप में युद्ध गर रहे होती हैं लड़ रहे होती है उससे में आपको यहां पर जिस समय वह शुरुवात में इस लड़ी और उनका जगड़ा हुआ वापत में खुन खचर हुआ अगर उसी समय में रेमिडी मिल जाए तो आपको क्या लगता है कैंसर होगा कैंसर कभी नहीं होगा क्योंकि कैंसर को वहीं रोप दिया गया जो दर्द होने की स्थी थी उसको वहीं रोप दिया गया कि जबर्दस्ट एंटिवाइटिक होता है हम सब लोग खाते रोज खाते हैं लेकिन प्राइब्लम क्या है हम सब लोग उसका कच्रा खाते हैं मॉलीक्यूल नहीं खाते हैं जिस दिन आपने उसका मॉलीक्यूल खाना शुरू कर दिया, तो आप देखेंगे कि आपकी बॉडी के अंदर कितना चेंजिस आने वाला है, तो आज मैं जिस प्रड़क्ट का दर्शन कराने वाला हूं, करा देता हूं, कराओं क्या, लेखिए अच्छा, मैं कराता हूं उसके क्या उसद्यों की और का, देखें, यह कुरौ्ध्मउ प्रॉडक्ट है, इसको नाम पुरौ्ध्म. आप जानते हैं, दोस्तों, कुरुकुर्मीन क्या होता है, धल्मीन होता है, हल्धी का मॉलीक्यूल, हल्धी हम रोज खाते हैं, लेकिन वो हल्धी हमारे लिए सफिशेंट नहीं होती है हमारी cancerous cells को मारने के लिए वो हल्दी sufficient नहीं होती है हमारी body के pain को कतम करने के लिए इसलिए हमारी cancer भी बनता है और हमारी जो pain है वो भी होता है हमारे पास में इतनी antibiotic इतना जबदस्त नहीं होता है हो कि हम इतनी हदी नहीं कह सकते कि एपने आप से हमारी body के अंदर अपने आप से ऐसा कुछ हो जाए कि हमारी body से उस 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 वक्त में हम थीक रहें हमारी को कोई भी harm नहों उस हमारी body को नहीं पता है लेकिन अब कैसे होंगे अगर आप को मैं कहता हूं कि अगर आपको जनरली यह तो सब के लिए ऐसा टॉनिक है अगर कोई जरूर नहीं कि हम बीमार होके खाएं आपने सुने होगा मैं काई बार कहता हूं आपको मैंने बहुत सारे जहां पर बहुत ज्यादा बड़े-बड़े क्यां कि देखिए अगर मैं चाहता हूं कि आपको मैं आदा कीलो अधा घ्लो खिला हूं तो आप ठीक हो जाओ लेकिन या 250 घ्लाम खिलाना यह असान काम क्या कोई खा सकता है कोई नहीं अगा जकता है लेकिन अगर इस 250 घ्रम हल्दी का मॉलीकुल निकालके तो चाम करता है अब मॉलिकयूल को अगता है अगनि मैं आज मैं आपको मॉलिक्यूल दिफाइन करता हूं होता कि है कि हर चीज़ के अंदर ुसलप चाफ फूंग्टij तो यह बना है तो यह बिल्कुल की आपने बदाम देखा है बहुत सारी जगह पर बदाम का तेल निकल लिए जाता है लेकर बदाम फिर भी बीगता है तो जो बधाम थेल निकला हुआ ज you what about a वह थाम कःने देसे फाइदा होने वाला है नहीं होता सब जने जन थे सब्टमों हर ओक लेकिन जो अश्भी बधाह होता है इसका तेल नहीं लेख महुंगा होता है क्योंकि उसके तेल होता है वही तो काम करता है similarly यहां पर हल्दी जिसका जिसके निदर से कुरकुरमीन बाहर निकाल दिया बाहर निकाल दिया तो वह भाल्दी देपेकार है He is a molecule of that हल्दी देपेकार है तो कई काम बढ़ नहीं करेगी बहुत अच्छे हैं इसे बहुत सारी बीमारियों हम देते हैं तो आपको आज मैंने बताया कि यह कुरकुर में इसके लेने की डोस क्या है इसकी एक सुभा एक शाम खाने के पहले ले पानी से लेने सिंपली आप देखिए आपके बहुत सारे दर्द कता हो जाएंगे और नु आपको मैं बताता हूं कि आप पेल किलर से दूरी रहें आप अईरुवेदिक अपना हल्दी का कुरकुर में लें और एंज्वाय करें कुछ नहीं होगा अभी अभी लाइव का किस्ता है मेरे पास लास्ट वीक मेरे पास एक पेशन्ट थी वह कहते थी बिना इंजक्शन के मेरे ठीक नहीं होती दर्द मेरे ठीक जाता नहीं मैंने उसको यह खिला है सुबह शाम उसको इंजक्शन लेने की जबवत नहीं पड़ी है इभी तक कम से कम मेक अप्तर ज्यादा हो गया है तो यह टेस्टीमोनियल है अभी लास्ट वीक गया हूं कैम्प में तो ऐसे बहुत सारे टेस्टीमोनियल है एक नहीं है बहुत सारे हैं तो आज मैंने आपको यह सब चीज इसलिए बताई है कि बहुत से लोग कहते हैं हमें आयुरुवेदिक दवाईयां पर विश्वास नहीं है कि हम ठीक हो जाएंगे मैं आप से एक बात पूछता हूं अपाली मेख्स, इलाइची, यह सब क्या है क्या है कि यही तो आईरवेद है है जब आपको यह सूट करता है तो आयुरुदिक कैप्सूल क्यों नहीं करेगा शूट आपको पूछ रहा हूं किसी नहीं बुद्धि बांधिये की आईरवेदिक दवाईय काम नहीं करती है अगर वो काम नहीं करती तो जो खाणा की वाध कृम करते है पूछ ना चाहता हुं आपसे बताओ प्सक्रों उसमें क्यों को शेटी कॉछ होता है तो खाना काम करता है इस जो कम समय में चुटकियों में ठीक हो गए पता ही निचला कि कोई बीमारी भी थी कोई ठखात तो वह इसलिए मैं आपको कह रहा हूं कि अपने आप से आयरुवेद के साहरे रहें नेचुरोपैत के साहरे रहें अपने आप को ठीक करें हमारी जगे जगे कैम्स होते हैं आप कैम्स में जाएं और अब तो कंपनी ने बहुत बड़िया एप भी निकाल दिया है जिस एप के थिरूप आरुग्य परहमर्ष के नाम से परहमर्ष के अंदर आप जाके लोग इन कर सकते हैं आप अपनी प्रॉब्लम रख सकते हैं डॉक्टर चुन सकते हैं किस डॉक्टर से दवाई लेनी है वहां से प्रेस्क्रिप्टिशन आपके पास आजाएं क्या मुझेदार चीज है आप रसकते हैं मैं आपको यह भी बत दो और दोखार, तक य। रमीच्छ